तुलसी के बारे हम जाने के तुलसी बिरिच उत्पत्ति कैसी होई है जालंधर की पतनी ब्रिंदा थी और ब्रिंदा अतिपति बरता धर्म को मानने वाली थी जिसे कारण सभी देविता लोग थरस्त हो चुके थे और सब का सिंहासन डोलने लगा सब परिसान होने लगे तब विष्णू ने जालंधर का रूप धारन कर उनकी सातित्तो को भंग करने के लिए गए थे और जिसके कारण ब्रिंदा पहचान जाती है और उसके भगवान विष्णू को स्रापित दे देते हैं कि हे भगवन आपने हमारे सतित्तो को भंग करने के लिए है इसलिए आप जा हो जाए जैसे अम लो सालीक राम भगवान को जानते हैं भगवान अथर हो गए और फिर भगवान-व्षिण कर दिये बिरंद्धा को जाओ तुम ब्रिक्ष हो जाओ वही तुलसी का बिर्च बन गई फिर ब्रिंदा वही तुलसी ब्रिच विस्तरापित करते हैं भगवान विश्णु को जब तक हमारी पत्ता आपके मस्तक पर नहीं चला जाए जाएगा तब तक आप आप वपुजु माने जाएंगी अगर किसी के घर में अगर करज से ज्यादा परिसान है तो सब दूर हो जाते हैं किसी के घर बीमारियां है, वो भी दूर होता है, किसी के घर में अगर आमदनी पैसा रुख गया है, वो रुकावड का पैसा आना चालू हो जाता है, आने प्रकार की समयश्या है तुलसी ब्रिच्छ के पूजन करने से प्राप्ट होती है, इसलिए तुलसी ब्रिच्छ को तुलसी का प्रिच्छ अपने आंगन में भी लगाना चाहिए, इसमें धर्सन करने से और इसके पास जो भी रहने से सप्रकार की सुधियां होती है, और सप्रकार की आनंद में जीवन व्यतित होता है, इसलिए तुलसी हम लोग शनातन धर में इसको अतियुत्तम माना गया ह प्रिच्छ आता है कि फुलसी की माला अगर घर में बना दें तो बिलकूल सहीए बात है, पुलसी का जो जड़ है, उसक अगर माला बनाके लोग माला से जब करें, माला को धारन करें, अपने घर में पूजा घर में रखने के उए, जटने प्रकर्णक आर अर स्वरकार की सम समेश्याओं से मुक्ति मिलती है सकते बात है अगर उसा हो कि तुल्सी का जड़ किसी के तावी में डालके पाढ़ने के बाद नवो ग्रहों की अगर कोई समेश्याओं चल रही है सब ग्रह का अनुकुल हो जाता है और इसे लोगों को रात मिलता है इसलिए पाढ़ना झाहिए झाहिए